Very good morning all of you. Here this is your dilika means and this is your English period. Today I am going to teach you page number 45, Rhyming Words Hunt. What is Rhyming Words? Rhyming Words का मतलब होता है एक जैसा मिलता जूलता सब्द. आपको एक सब्द दिया हुआ रहेगा और आपको उसी के जैसा मिलता जूलता दूश्रा वर्ड लिखना है. Now see, I want to make rhymes. Help me write to rhyming words. It's from the poem. आपको पिछले page के poem को देखना है. उससे help लेते हुए दिये हुए words का rhyming words लिखना है. उके? प्रिवियस पेज में हम लोगों ने एक poem पढ़ा था. इस poem को देखना है. इसका help लेना है. और आपको दिया हुए words का rhyming word लिखना है. ओके? फॉर्स्ट वर्ड इस जॉय. जे ओ वाई. जॉय. जॉय से मिलता जुलता सब्द है बी ओ वाई boy and टी ओ वाई toy. क्योंकि जॉय में ओ वाई sound है और टॉय और बॉय में भी ओ वाई sound है. जब भी आप rhyming word लिखेंगे तो आपको ध्यान में रखना है कि लाश्ट वाला लेटर दूसरे rhyming word में सेम होगा अंडरिस्टूड. सेकेंड वर्ड इस टॉप टी ओ पी टॉप टॉप में ओ पी साउंड है इसलिए ओ पी साउंड वाला दूसरा वर्ड हम इसमें rhyming words के रूप में लिख सकते हैं. टॉप का राइमिंग वर्ड होगा पी ओ पी पॉप एंड एच ओ ओ पी होप टॉप पॉप होप ये तीनों ओ पी साउंड वर्ड से हैं. And the third one is लॉग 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 का राइमिंग वर्ड से डॉग एंड फॉग दी ओजी डॉग फॉग दॉग फॉग दॉग फॉग फॉग लॉग तीनों में ओजी साउंड है तो सेम साउंड वर्ड को राइमिंग वर्ड भी बोला जा सकता हैं. Understood? Now, See, एक से अधिक बार यूज होने वाले वर्ड को साउंड वर्ड बोला जाता है. साउंड वर्ड N-O-T-0 O-H-O New words H.O.P. Hop, L.O.G. Log, G.O.T. Got, B.O.X. Box, T.O.Y. Toy, T.O.P. Top, L.O.T. Lot, S.O.B. Shub, P.O.P. Pop, B.O.Y. Boy, J.O.Y. Joy, B.O.B. Bob, नीचे लिखे हुए साइट वर्ड्स, नू वर्ड्स, एंड फॉनिक्स वर्ड का रीडिंग ट्रैक्टिस करना है और राइमिंग वर्ड्स को लिखना है और लर्णना है। करना है। ओके, that's all for today, thank you.